Hello everyone, I am your teacher for this question. Let me explain this question to you now. A square piece of paper is 10 centimeter is rolled to form a cylinder. Find the curved surface area of the cylinder so formed. यहाँ पे देखिए आपको कहा गया है जो एक स्क्वायर का पीस है आपका पेपर का, वो आपका 10 सेंटीमीटर है, उसको हमने रोल कर कर क्या बना लिया, सिलेंडर बनाया। तब आपको यहाँ पे कर्व्ड सरफेस एरिया बताना है आपका सिलेंडर का। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपका यहाँ पे गिवन क्या है, square, square piece of paper is 10 centimetre, ये आपका 10 सेंटीमीटर है। तब देखिए यहाँ पे इमेजिन करिए, यदि आपका ये स्क्वायर का पीस इस तरह का आपका स्क्वायर होता है, वो आपका कितना है 10 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे भी 10 सेंटीमीटर होगा, वो इधर भी 10 सेंटीमीटर है एंड इधर भी 10 सेंटीमीटर। तो उसको क्या किया हमने यहाँ पे रोल कर कर क्या बनाया, यहाँ पे सिलेंडर बनाया। तो जो उसकी हाइट हो जाएगी, यहाँ पे देखिए हाइट ऑफ सिलेंडर वो किसके इक्वल होगी, जो आपका ये 10 है इसके इक्वल आपकी क्या हो जाएगी, 10 सेंटीमीटर आपकी हाइट निकल के आ जाएगी यहाँ पे, क्योंकि हमने उसको क्या किया, पेपर को रोल करके बना रहे हैं हम। तब देखें यहाँ पे हाइट इतनी हो जाएगी। एंड यदि हम बात करते हैं सरकमफेरेंस ऑफ सिलेंडर, जो कि आपकी क्या होती है 2 पाई आर होती है, तो देखिए वो आपकी क्या हो जाएगी यहाँ पे 2 पाई आर, वो किसके इक्वल हो जाएगी आपकी यहाँ पे 10 के इक्वल हो जाएगी। सो यहाँ से आपका क्या निकल के आ जाएगा, रेडियस निकल के आ जाएगी R is equal to 10 upon 2 pi centimetre. तो यहाँ पे आपकी क्या हो गई, रेडियस निकल के आ गई। एंड हम जानते हैं यहाँ पे जो आपका कर्व्ड सरफेस, कर्व्ड सरफेस एरिया जो आपका होता है, curved surface area of cylinder, ये आपका होता है 2 पाई आर एच। तो यहाँ पे एच की वैल्यू आपके पास है एंड आर की वैल्यू आपके पास है। तो देखें यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, 2 पाई आर की वैल्यू यहाँ पे आपकी 10 अपॉन 2 पाई इंटू हाइट आपकी कितनी है यहाँ पे 10 है, तो यहाँ पे 2 पाई से 2 पाई कट जाएगा एंड ये आपका हो जाएगा 10 इंटू 10, जो कि आपका कितना हो जाएगा 100 सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपका हो जाएगा। हेंस यहाँ पे जो आपका आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका curved surface area of cylinder is 100 centimeter square. I hope you understood the explanation. Thank you.